नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। वृद्धावस्था पेंशन योजना से जुड़ा हुआ latestnews, ताज़ा अपडेट एक बार फिर से आप सभी वृद्धजनों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी वृद्धजन हैं, चाहे आप महिला हो या पुरुष हैं, आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बुजुर्गों को दिवाली तोहफा, पेंशन नियमों में बदलाव किया गया है। 20 साल का बेटा है तो आपको पेंशन दी जाएगी, माँ बाप को पेंशन का लाभ दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर लिखा है कि सड़सठ हज़ार नए लाभार्थियों को पेंशन लाभ मिलने वाला है। दोस्तों, अब पेंशन नियमों में क्या बदलाव किया गया है, क्या पेंशन बढ़ाकर दी जाएगी, यहाँ पर आपकी आय कितनी निर्धारित की गई है और अब आपको पेंशन कितने मिलने वाली है, पेंशन से जुड़ी हुई ये संपूर्ण जानकारी आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है छोटा सा, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले उसी का लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। प्रदेश सरकार ने पेंशन यानी कि वृद्धावस्था पेंशन नियमों में कुछ बदलाव किया है। वृद्धावस्था पेंशन योजना का नियम अब क्या कहता है ये समझिए। वृद्धावस्था पेंशन योजना के पात्र पति और पत्नी दोनों को 20 साल या इससे अधिक उम्र का बेटा होने के बावजूद पेंशन का लाभ ले सकेंगे। वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत पेंशन में संशोधन किया गया है। समाज कल्याण मंत्री के अनुसार इससे संबंधित शासनादेश संशोधित कर दिया गया है। इससे सड़सठ हज़ार नए पात्र पति और पत्नी को योजना का लाभ मिलेगा। दिवाली के बाद इसके लिए प्रदेश भर में कैंप लगाकर पेंशन संबंधी प्रमाण पत्र बनाए जाएंगे। समाज कल्याण मंत्री ने कहा कि सरकार ने वृद्धावस्था और divyangpension बढ़ाई है। सरकार की तरफ से निर्णय लिया गया था कि वृद्धावस्था पेंशन का लाभ पत्नी, माफ़ कीजिएगा, पति और पत्नी दोनों को ही दिया जाएगा, लेकिन कुछ तकनीकी वजह से दोनों को पेंशन का लाभ नहीं मिल पा रहा था। पूर्व के शासनादेश में ऐसी व्यवस्था थी कि जिनका 20 साल से अधिक उम्र का पुत्र या पौत्र है उन्हें पेंशन का लाभ नहीं दिया जाएगा। पेंशन में आंकड़े आ रही इस दिक्कत को ख़त्म कर विभाग की तरफ से संशोधित शासनादेश जारी कर दिया गया। बीपीएल, अंत्योदय या जिनकी मासिक आय चार हज़ार रुपये या इससे कम है उन्हें योजना का लाभ दिया जाएगा।
समाज कल्याण एवं परिवहन मंत्री ने कहा कि परिवहन नियम में परिवहन निगम में 2016 से मृतक आश्रित कर्मचारियों की नियुक्ति पर प्रतिबंधित लगा है, लेकिन सरकार ने अब तय किया है कि जिनकी परिवहनिक स्थिति बहुत ख़राब है, यानी कि माफ़ कीजिएगा, जिनकी पारिवारिक स्थिति बहुत ही ख़राब है, उन मृतक आश्रित को निगम में नौकरी दिए जाने की बात कही जा रही है। शासन व कार्मिक विभाग को इसका प्रस्ताव भेजा जाएगा। समाज कल्याण एवं परिवहन मंत्री ने कहा कि सिटी बसों को मोटर वाहन टैक्स में शत प्रतिशत छूट मिलेगी। इसमें रोडवेज की 700 बसें भी शामिल हैं। मंत्री ने कहा कि प्रेमनगर रूट पर 35 यानी कि 35 गाड़ियां खड़ी थी, उन्हें नए रूट के परमिट दिए जा रहे हैं। परिवहन मंत्री ने कहा कि विभाग में विभाग में अधिकारियों के अनावश्यक तबादले नहीं होंगे। जो तबादले होंगे वह बहुत कम व नियमों अनुसार होंगे। सभी तबादले मुख्यमंत्री की अनुमति के बाद ही होंगे। यदि आप उत्तराखंड राज्य के अधीन आते हैं तो आप भी अपनी pension प्राप्त कर सकते हैं, अन्य बड़े लाभ आप ले सकते हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।